नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए द्विघात समीकरण एक और सवाल लेकर आया हूँ, जो कि सवाल बहुत बढ़िया है। देखिएगा कैसे लगाते हैं। सवाल क्या है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। तो आपको बता दें कि क्रमागत मतलब होता है क्रम से, मतलब कोई भी संख्या यानी पहली x मान लेंगे और दूसरी क्रमागत हो जाएगी प्लस वन, क्योंकि देखो दो के बाद तीन आता है ना, एक ही बढ़ाया, या तीन के बाद चार आता है, एक बढ़ा, इसीलिए। तो माना क्या लिखते हैं, माना पहली या पहली संख्या ही मान लेते, पहली संख्या कर लेते हैं, या लिख सकते हैं धनात्मक पूर्णांक बराबर, ठीक है, पहला धनात्मक पूर्णांक लिख लेना। फिलहाल मैं लिखता हूँ पहली संख्या बराबर x, ठीक है, तथा दूसरी क्रमागत क्रमागत संख्या बराबर x प्लस वन। हम एक चीज आपको बता दें कि अगर सपोज करो लिख के आ जाए सम, दो क्रमागत सम पूर्णांक ज्ञात कीजिए या सम संख्या ज्ञात कीजिए, तो पहली x मान लेना, दूसरी x प्लस टू मान लेना, ठीक है। अगर विषम लिख के आ जाए तब भी आप पहली x दूसरी x प्लस टू मान सकते हो, लेकिन अक्सर कुछ लोग कहते हैं कि पहली संख्या माननी चाहिए उस विषम में टू एक्स प्लस वन और टू एक्स माइनस वन, मतलब कोई भी पहली दूसरी मान लो, मतलब two x plus one two x minus one माननी चाहिए विषम में। लेकिन फिलहाल अगर आप पहली x मानोगे दूसरी टू एक्स मान, एक्स प्लस टू मानोगे तब भी आपका आ जाएगा, मतलब पहली संख्या x और दूसरी संख्या बता रहा हूँ x प्लस टू, अगर सम और विषम आ रहा है तो मान के लगाओगे तब भी आंसर आ जाएगा। बाकी पूरा तरीका यही होगा जैसे मैं लगा रहा हूँ। तो देखिए ये हो गया है, ठीक है। अब सीधे सीधे प्रश्नानुसार, जैसे अभी पहला सवाल लगाया था, प्रश्नानुसार क्या कह रहा है, जिनके वर्गों का योग, ठीक है, जिनके वर्गों का योग, जिनके वर्गों का योग है, तो पहली संख्या लिख लेते हैं, पहली संख्या, और वर्ग मतलब होता है स्क्वायर, प्लस दूसरी संख्या, वर्ग मतलब होता है स्क्वायर, जिनके वर्गों का योग यानी प्लस है बराबर में तीन सौ पैंसठ। तो पहली संख्या है हमारी एक्स स्क्वायर, दूसरी संख्या है हमारी एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, और शुरुआत में है तीन सौ पैंसठ। आ गया समीकरण, हल कर लो। एक्स स्क्वायर प्लस सूत्र एक होता है जो आप लोगों को शायद याद हो, ये होता है ए प्लस बी, हाँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B, यही सूत्र लगेगा यहाँ पर। ये देखिए ए स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर हो जाएगा प्लस बी स्क्वायर यानी एक का स्क्वायर एक ही होता है प्लस टू ए बी, तो ए बी तो ए है, ये बी है, ये एक्स, और एक की गुणा होगी एक्स इकन एक्स और टू की गुणा होगी टू एक्स, यानी यहाँ लिख दो टू एक्स बराबर तीन सौ पैंसठ। अब ये जुड़ जाएंगे यानी टू एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स है, ये एक इधर चला जाएगा बराबर तीन सौ पैंसठ माइनस एक, ठीक है। तो two x square plus two x बराबर तीन सौ चौंसठ घट जाएगा, दो से भाग कर दो सबको, दोनों तरफ दो से भाग करने पर, क्यों बता दूं ताकि सवाल थोड़ा छोटा हो गया, तो ये भी दो से कट जाएगा, ये भी दो से कट जाएगा, ये भी दो से कट जाएगा, तो दो से भाग करोगे यहाँ बचेगा एक्स स्क्वायर, यहाँ खाली बचेगा एक्स, यहाँ बचेगा दो इक्कन दो, बचा एक, हो गए सोलह, दो अट्ठे सोलह और दो दूनी चार, बयासी हो गया। और x square plus x minus का एक सौ बयासी आ गया बराबर जीरो। पहले भी एक सौ बयासी वाला सवाल था, तो तेरह चौदह की गुणा एक सौ बयासी होती है, तो एक्स स्क्वायर लिया प्लस में ये लिया एक्स लिया, अंदर लिखा तेरह और ये एक्स खाली लाना है, यानी तेरह में से सॉरी चौदह में से तेरह गया तो एक आएगा, ठीक है, माइनस का एक सौ बयासी बराबर जीरो, ठीक है। अब गुणा करते हैं, चौदह एक्स आएगा माइनस में तेरह एक्स आएगा माइनस में एक सौ बयासी आएगा, हमने कहा दो खंड कर लेते हैं, x कॉमन ले लेंगे, इसमें से कुछ नहीं मिलेगा, x मिलेगा। पहले सवाल समझा, समझा चुके हैं, समझ लो, फिलहाल अब भी देख लो। x ले लिया तो यहाँ बचेगा x, x से चला गया बचा चौदह, निशान ले लिया यहाँ माइनस का कॉमन और प्लस तेरह, क्योंकि x मिलेगा नहीं, गिनती खाली मिलेगी, तो तेरह ले लिया कॉमन, तो तेरह चला गया तो x बचा। और हमने बताया था निशान यहाँ बदल जाएगा अगर माइनस का कॉमन लेंगे तो, यहाँ हो गया प्लस, और तेरह चौदह गुणा हुई थी एक सौ बयासी, तो इसीलिए बचेगा यहाँ पे चौदह। और हमने बताया था आपका गुणनखंड सही है गलत, इसकी पहचान ये होती है दोनों कोष्टक के अंदर सेम संख्या होनी चाहिए और सेम चिन्ह होना चाहिए, तो है ये हमने ले लिया कॉमन, इधर बचा x हमारा और इधर क्या बचा माइनस का तेरह और बराबर में बचा जीरो। अब एक एक करके चलते हैं, x प्लस चौदह बराबर जीरो या x माइनस तेरह बराबर जीरो, ठीक है। अब x बराबर माइनस का चौदह, देखिए सवाल में है धनात्मक, ये देखिए लिखा हुआ है धनात्मक पूर्णांक, यानी ये तेरह चौदह है हमारा, माइनस का तो लिख दो अमान्य, अंग्रेजी में कोई लगाएंगे तो लिख देंगे नो वैल्यू, और x बराबर इधर हो जाएगा तेरह, ये सही है तो हो जाएगी। इसके अनुसार पहली संख्या x बराबर तेरह, दूसरी क्रमांक संख्या तेरह प्लस वन, यानी लिख देते हैं अतः पहली संख्या x मानी जो कि तेरह है, दूसरी क्रमांगत संख्या x प्लस वन थी, यानी कि तेरह प्लस वन बराबर चौदह, तो तेरह और चौदह उत्तर हो गया। तो दोस्तों बताना कैसा लगा मेरा ये सवाल, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट अवश्य करें। कुछ गलती होगी तो सुधार दिया करूंगा। तो मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।